आज की हमारी कहानी है द फॉक्स एंड टर्टल। देखो, फॉक्स का मतलब होता है लोमड़ी, लोमड़ी नहीं, ये इसको आप कह सकते हो लोमड़, यानी कि मेल। और जो फीमेल फॉक्स होती है ना, उसको हम बोलते हैं विक्सन। इसका मतलब होता है लोमड़ी, विक्सन, ध्यान में रखना, विक्सन, इसका मतलब होता है लोमड़ी। और जब हम फॉक्स की बात करते हैं ना, तो ये होता है मेल, यानी कि अगर हिंदी में कहना चाहो तो आप कह सकते हो लोमड़। तो एक तो है लोमड़ और एक है कछुआ, टर्टल। अ फॉक्स कॉट, ये कैच की सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म होती है कॉट, है ना, पकड़ना किसी को। A turtle from a river to eat him. देखो, वैसे जानवर के लिए हम क्या करते हैं, इट का प्रयोग करते हैं, है ना, जानवर के लिए इट का प्रयोग किया जाता है। लेकिन कभी-कभी कहानी में मानवीकरण करने के लिए, कहानी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम क्या करते हैं, जानवरों के लिए कभी-कभी ही, शी, हिम, हर, इनका प्रयोग कर लेते हैं कहानी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। क्योंकि भाई कहानी में क्या है कि जानवर बात कर रहे हैं तो हम उनका क्या करते हैं, पर्सोनिफिकेशन कर देते हैं, मानवीकरण कर देते हैं। तो एक बार क्या हुआ, एक लोमड़ ने एक नदी से एक कछुए को पकड़ा। क्यों पकड़ा? टू ईट हिम, उसको खाने के लिए। द टर्टल क्राइड, कछुआ जो था वो चिल्लाया, please don't eat me, please कि प्लीज़ मान जाओ, डोंट ईट मी, मुझे मत खाओ। If you promise to leave me, अब इस टर्टल ने, इस कछुए ने लोमड़ से कहा कि अगर तुम मुझे छोड़ने का वादा करते हो, यानी कि अगर तुम वादा करो कि तुम मुझे अगर छोड़ देते हो तो I will give you something wonderful to eat, तो मैं तुम्हें खाने के लिए कुछ बहुत ही अच्छी चीज़ दूंगा। वंडरफुल का मतलब है एक्सट्रीमली गुड, बहुत ही शानदार, मैग्निफिशेंट। तो कछुए ने क्या कहा लोमड़ से कि अगर तुम मुझे छोड़ने का वादा करो, आई विल गिव यू, तो मैं तुम्हें जो है खाने के लिए कुछ बहुत ही शानदार चीज़ दूंगा। ऑल्दो, इस ऑल्दो का मतलब होता है यद्यपि, हालांकि। The fox is clever, although the fox is clever, हालांकि यद्यपि लोमड़ या लोमड़ी ये एक ऐसा प्राणी है जो कि बहुत चालाक होता है। Although the fox is clever, हालांकि लोमड़ जो है वो काफ़ी चालाक होता है। ही एग्रीड, लेकिन ये जो लोमड़ था, अब देखो यहाँ पर ही लगाया है ना लोमड़ के लिए, मैंने कहा ना आपसे कि जानवर के लिए हम इट का ही प्रयोग करते हैं, लेकिन कभी-कभी हम क्या करते हैं, कहानी में जब जानवर आपस में बातें कर रहे होते हैं तो उनका मानवीकरण करने के लिए हम क्या करते हैं, उनके लिए ही या शी जैसे प्रोनाउन का प्रयोग कर लेते हैं। तो लोमड़ जो था वो एग्री हो गया, सहमत हो गया, बिकॉज क्यों, इसलिए He was greedy too, यहाँ टू आया है भी के सेंस में। ग्रीडी का मतलब होता है लालची। क्यों? क्योंकि वो जो लोमड़ था वह लालची भी था। He was greedy too. The fox left, ये लीव की सेकंड फॉर्म होती है लेफ्ट, है ना, छोड़ देना। The fox left the turtle back into the water. अब इस लोमड़ ने क्या किया, कछुए को वापस नदी में छोड़ दिया, है ना, वापस जो है पानी में छोड़ दिया। वेटिंग, इंतजार करते हुए, यानी कि ये लोमड़ जो था इसने क्या किया, कछुए को पानी में छोड़ दिया और फिर ये इंतजार करने लगा। Waiting for something better to eat, और इंतजार करने लगा कि कुछ बेहतर खाने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि कछुए ने प्रॉमिस किया था ना कि भाई अगर तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं तुम्हें कुछ जो है बहुत ही शानदार चीज़ दूंगा खाने को। तो इस लोमड़ ने कछुए को पानी में छोड़ दिया इंतजार करते हुए, यानी कि इंतजार करने लगा। फॉर समथिंग बेटर का मतलब है बेहतर, टू ईट, और लोमड़ इंतजार करने लगा कि भाई कुछ बेहतर जो है खाने को मिलेगा। एज सून एज, इस एज सून एज का प्रयोग करते हैं हम जैसे ही। As soon as the turtle went into the water, into preposition का प्रयोग करते हैं हम मोशन के लिए। मोशन दिखाना होता है ना, मूवमेंट दिखाना होता है। एज सून एज, जैसे ही ये जो कछुआ था ये पानी में गया, द फॉक्स क्राइड, तो ये जो लोमड़ था ये चिल्लाया, you promised to give me something better to eat, कि भाई तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम मुझे कुछ बेहतर खाने के लिए दोगे। You promised, कि भाई तुमने वादा किया था, टू गिव मी, कि तुम मुझे दोगे क्या, समथिंग बेटर टू ईट। तो लोमड़ जो था बहुत तेज़ी से चिल्लाया कि तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम मुझे कुछ बेहतर खाने को दोगे। Where are you going now, अब तुम कहाँ जा रहे हो। द टर्टल सेड, कछुए ने कहा। क्या कहा कछुए ने? You can go and find something for yourself, अब तुम जा सकते हो और अपने लिए कुछ और ढूंढ सकते हो। You can go, तुम जा सकते हो, and find something for yourself, और अपने खाने के लिए कुछ और ढूंढ सकते हो। I am going to live here with my family, मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ, मैं यहीं रहूँगा। I am going to live, मैं यहीं रहने जा रहा हूँ, यानी कि मैं यहीं रहूँगा मेरी फैमिली के साथ। अब मैं ना तो तुम्हारे पास वापस आऊँगा ना तुम्हें कुछ दूंगा। द फॉक्स वाज एंग्री, अब ये लोमड़ जो था ये बहुत ही गुस्से में था, बहुत ही नाराज़ हो गया है, गुस्सा हो गया। एट हिमसेल्फ, और गुस्सा किस पर हुआ, देखो ध्यान रखना, एंग्री एट, लाफ एट, लाफ ऑन नहीं होता, लाफ एट होता है। He was laughing at me, he was angry at me, वह मुझ पर गुस्सा था, वह मुझ पर हंस रहा था। तो the fox was angry at himself, यानी कि ये जो लोमड़ था यह स्वयं अपने आप पर जो है गुस्सा हुआ, अपने आप से ही नाराज हो गया, अपने आप पे ही गुस्सा हुआ। क्यों? फॉर, इसलिए, फॉर ट्रस्टिंग द टर्टल। किस बात के लिए? फॉर का प्रयोग करते हैं हम कुछ आपके पर्पस को दिखाने के लिए, उद्देश्य को दिखाने के लिए। फॉर ट्रस्टिंग द टर्टल, कि फॉक्स अपने आप पर ही गुस्सा हुआ कछुए पर विश्वास करने के लिए, यानी कि उसे अपने आप पर ही गुस्सा आने लगा कि अरे यार मैंने इस कछ-, कछुए पर जो है भरोसा क्यों किया। एक और बहुत इंपॉर्टेंट रूल जो है आपको याद रखना है कि वाक्य के बीच में जब प्रेपोजिशन आता है और इसके बाद में हम वर्ब का प्रयोग करते हैं ना, तो वर्ब का प्रयोग आईएनजी फॉर्म में किया जाता है। कोई वाक्य आपका लिखा हुआ है, बीच में प्रेपोजिशन आया, उसके जस्ट बाद में वर्ब आएगी, तो वो जो वर्ब आएगी वो आईएनजी फॉर्म में आएगी। The fox was angry at himself, fox जो है अपने आप से ही नाराज था। क्यों? इस बात के लिए कि उसने कछुए पर भरोसा किया। तो कछुए पर भरोसा करने के लिए फॉक्स अपने आप से एंग्री था, अपने आप पर ही गुस्सा था। क्या मॉरल है इस कहानी का? बी, बी का मतलब होता है होना। बी काइंड टू अदर्स, कि अन्य जानवरों के प्रति, अन्य लोगों के प्रति दयालु बनो, उनके प्रति दयालु हो। डोंट हार्म एनीवन, किसी को नुकसान न पहुंचाओ, किसी को भी हानि न पहुंचाओ। डोंट हार्म, हार्म का मतलब होता है किसी को नुकसान पहुंचाना, हानि पहुंचाना। डोंट हार्म एनीवन, किसी को भी जो है नुकसान न पहुंचाओ। दूसरा मॉरल ये हो सकता है इस कहानी का कि यदि आप परेशानी में फंस जाओ तो धैर्यपूर्वक अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके उस परेशानी से बाहर आने की कोशिश करो, जैसा कि इस टर्टल ने किया। भाई इस लोमड़ के इस शिकंजे में था ना, ये तो पूरी तरीके से फंस गया था। अब ये अगर धीरज नहीं रखता, समझदारी नहीं दिखाता, बुद्धि का प्रयोग नहीं करता, तो ये तो गया था काम से बेचारा ना। तो एक ये मॉरल भी इस कहानी का हो सकता है कि यदि आप मुसीबत में फंस जाते हो तो अपनी बुद्धिमानी का प्रयोग करना बहुत ज़रूरी है, समझदारी दिखानी आवश्यक है, धीरज रखना ज़रूरी है। तो ये थी हमारी आज की इंटरेस्टिंग कहानी।